हेलो बच्चों, इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे एक Numerical Problem को, ठीक है। न्यूमेरिकल है 10 सेंटीमीटर रेडियस की कॉइल जिसमें 100 टर्न्स हैं, ठीक है, 100 फेरे हैं, में 3.2 एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। 10 सेंटीमीटर त्रिज्या की कोई कुंडली है जिसमें 100 फेरे हैं, में 3.2 एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। तब हमसे कह रहे हैं कि फर्स्ट पार्ट है हमारे पास, फर्स्ट पार्ट में कह रहे हैं कॉइल के सेंटर पर Magnetic Field कितना होगा, ठीक है, किसके, कॉइल के सेंटर पर Magnetic Field कितना होगा। और सेकेंड पार्ट में कह रहे हैं बी, इस कॉइल का चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, मैग्नेटिक टॉर्क क्या होगा, ठीक है। तो ये हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। गिवन that, given that क्या क्या हमें दिया हुआ है, एक तो 10 सेंटीमीटर रेडियस, तो आर इज इक्वल टू हमें गिवन है कितना, 10 सेंटीमीटर, यानी कि अगर हम इसको चाहें तो क्या लिखेंगे मीटर में, 0.1 मीटर, क्लियर। फिर कह रहे हैं इस कॉइल में 100 फेरे हैं, 100 टर्न्स हैं, यानी कि नंबर ऑफ टर्न्स कितने दे रखे हैं, 100 में 3.2 एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रही है, यानी कि हमें आई की वैल्यू गिवन है कितनी, 3.2 एम्पियर, ठीक है। तो ये चीज़ें हमें आर एन एंड आई, ये चीज़ें हमें क्या है, गिवन है। We know that, we know that हम जानते हैं कि Magnetic Field क्या होता है, B magnetic field of earth centre, क्योंकि हमें किस पे निकालना है, पार्ट ए की अगर हम बात करें तो हमें किस पे निकालना है, कॉइल के केंद्र पर, ठीक है, कुंडली के केंद्र पर विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है, ठीक है। तो विद्युत क्षेत्र कॉइल के सेंटर पर कितना होगा, फार्मूला जो बनेगा B is equal to mu naught N I upon two R, ठीक है, कितना हो जाएगा, mu naught N I upon two R, clear. तो यहाँ से म्यू नॉट क्या है, परमिबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, ठीक है, जिसकी वैल्यू हमें पता है। एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स, आई क्या है, करंट, और टू आर क्या है, आर क्या है यहाँ पर, रेडियस, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम वैल्यू पुट करें तो म्यू नॉट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, Four into ten to the power minus seven into number of turns कितने हैं, हंड्रेड, करंट की वैल्यू कितनी है three point two ampere upon two, R is equal to given है कितना zero point one metre. Clear. इस पॉइंट से इसको ऐसे ही रहने दो थ्री पॉइंट टू, ठीक है। यहाँ से क्या हो जाएगा, जब हम फोर पाई कितनी वैल्यू होती है म्यू नॉट की, four pi into ten to the power minus seven into hundred into three point two upon two into zero point one. तो यहाँ से four into ten to the power minus seven into ten to the power my, ten to the power two, और यहाँ से थ्री पॉइंट टू और पाई की जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो पाई की वैल्यू कितनी होती है, पाई की वैल्यू हम लोग जानते हैं थ्री पॉइंट वन फोर और यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी है थ्री पॉइंट टू। जब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो लगभग लगभग टेन पॉइंट कुछ समथिंग वैल्यू निकल के आती है, ठीक है, टेन पॉइंट कुछ। तो यहाँ से हम सीधे सीधे टेन वैल्यू पुट कर लेते हैं। Three point two into pi की वैल्यू कितनी हो गई टेन, और यहाँ से two into zero point one, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर टेन आ जाएगा, यानी कि यहाँ से जो Magnetic Field की वैल्यू आएगी वो कितनी हो जाएगी, टू टू जा फोर हो जाएगा, तो two into ten to the power minus seven और टू प्लस की वन थ्री और वन फोर, यानी कि ten to the power four plus की, ठीक है। तो यहाँ से बी की वैल्यू हो गई कितनी, two into ten to the power minus seven plus four, ठीक है, यानी कि बी इज इक्वल टू जो निकल के आ गया two into ten to the power minus three, और इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, इसकी Magnetic Field की यूनिट क्या होती है, टेस्ला, ठीक है। तो ये निकल के आया कितना, Magnetic Field, ठीक है, वैद्युत क्षेत्र कहाँ पर, कॉइल के सेंटर पर। क्लियर। सेकंड पार्ट में हमसे कह रहे हैं, बी पार्ट में क्या कह रहे हैं कि इस कॉइल का, इस कॉइल का चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग फार्मूला जानते हैं क्या होता है, M is equal to N I A, ठीक है, ये चुंबकीय आघूर्ण का क्या है, फार्मूला होता है, ठीक है। अब ए, ए क्या है, एरिया, एरिया हमें गिवन नहीं है बट रेडियस गिवन है, तो यहाँ से ए को हम चेंज कर लेंगे एन आई और ए की जगह क्या रख देंगे, पाई आर स्क्वायर. क्लियर। यहाँ से वैल्यू पुट कर देंगे तो एन की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, आई की वैल्यू कितनी है थ्री पॉइंट टू एंड पाई को, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर और आर कितना गिवन है, आर कितना गिवन है जीरो पॉइंट वन, ठीक है, तो जीरो पॉइंट वन और क्या है स्क्वायर, यानी कि कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट ज़ीरो वन, क्लियर, क्योंकि स्क्वायर है। तो यहाँ से हम लोग देखेंगे अगर इसको हम पॉइंट हटाएं तो ये क्या होगा, हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा। और अभी अभी हम लोगों ने three point one four into three point two की जो मल्टीप्लाई देखी थी वो मल्टीप्लाई लगभग लगभग आती कितनी, टेन पॉइंट कुछ समथिंग, ठीक है। तो इसको भी हम क्या मान लेंगे, टेन मान लेंगे। तो यहाँ से जो वैल्यू निकल के आएगी चुंबकीय आघूर्ण की, m is equal to कितना निकल के आएगा, कितना बचा है, three point two into three point one four, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना निकल के आएगा, टेन, ठीक है। तो चुंबकीय आघूर्ण की जो वैल्यू निकल के आई वो टेन, और इसकी यूनिट क्या होती है, एम्पियर मीटर स्क्वायर की, ठीक है। क्यों यूनिट जो है, यूनिट हम लोग यहाँ से निकाल लेते हैं। अब यहाँ से देखो m is equal to क्या है, एन आई ए। एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स, जो कि क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है, इसकी कोई भी यूनिट नहीं है। आई क्या है, करंट है, जिसकी यूनिट होती है क्या, एम्पियर, और ए क्या है, एरिया, ठीक है, और जिसकी यूनिट होती है मीटर स्क्वायर। तो इस तरीके से यहाँ पे इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, एम्पियर मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये वैल्यू निकल के आ गई किसकी, चुंबकीय आघूर्ण की।